हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani और यहाँ पर मैं हेल्प करता हूँ आप लोगों को एक बेटर सॉफ्टवेयर परचेजिंग डिसीजन लेने के लिए। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ अपना pCloud का एक्सपीरियंस। हम लोग करने वाले हैं pCloud cloud storage का डिटेल्ड review. देखेंगे क्या है इसके प्रोस, क्या है इसके कॉन्स। pCloud आती है स्विट्जरलैंड से, ये लॉन्च करी गई थी 2013 में। यहाँ पर आपको फ्री स्टोरेज 10 जीबी तक का मिलता है। सो फ्री cloud storage के ऊपर मैं कभी फ्यूचर में वीडियो बना दूंगा। आज हम लोग स्पेसिफिकली पेड cloud storage के ऑप्शन के बारे में बात करेंगे। तो before I get started with this video, मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगा कि pCloud ने मुझे स्पॉन्सर नहीं किया है इस वीडियो के लिए। जो भी यहाँ पर प्रोज रहेंगे, जो भी कॉन्स रहेंगे, वो मेरी खुद की ओरिजिनल ओपिनियंस है based on my experience and research. तो अगर आपको ये मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हैं। इससे मुझे हेल्प मिलेगी कि मैं अनबायस्ड और ऑनेस्ट ओपिनियंस आप लोगों के सामने रख पाऊँ एंड आप लोगों के लिए एक अच्छे अच्छे डिस्काउंट्स भी ला पाऊँ। मेरे पास आप लोगों के लिए डिस्काउंट कूपन कोड भी है इस वीडियो में, तो इसको आखिरी तक देखिएगा। सो, शुरुआत करते हैं इसके डेटा सेंटर्स से। इसके डेटा सेंटर पहले यूएस में थे, रिसेंटली यूरोप में भी आ गए हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। यूरोप में आपको ज़्यादा बेटर स्पीड्स भी मिलेगी Indian users के लिए और ज़्यादा बेटर प्राइवेसी भी है यूरोप के सर्वर्स पे। अब अगर यहाँ पर मैं स्पीड की बात करूँ तो यहाँ पर मैंने 824 एमबी की वीडियो फाइल अपलोड और डाउनलोड करके देखी। जो मेरे कनेक्शन की स्पीड है वो है 110 एमबीपीएस अपलोड और डाउनलोड। तो यहाँ पर जो मुझे अपलोड टाइम मिला है वो है 2 मिनट 17 सेकेंड्स का और जो डाउनलोड टाइम है वो है 3 मिनट 15 सेकेंड्स का for 824 MB video file. So ये जो स्पीड्स है काफ़ी अच्छी है एक cloud storage के हिसाब से। और ये जब मैंने pCloud Crypto में भी ट्राई किया तो भी मुझे सिमिलर स्पीड से मिली थी। pCloud Crypto क्या है उसके ऊपर हम लोग आगे आएंगे। वो एक जीरो नॉलेज इंक्रिप्शन है। pCloud आपको जीरो नॉलेज इंक्रिप्शन भी देता है, मतलब कि आप लोग जो भी डेटा डालोगे उसको आपके सिवा कोई और रीड नहीं कर सकता है, ना उनका कोई एम्प्लॉय, ना कोई बीच में आकर के, ना उनकी टीम से कोई कोई आपके डेटा को रीड नहीं कर सकता है। वो होता है जीरो नॉलेज इंक्रिप्शन। फिर यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स के लिए वर्जनिंग के फीचर मिल जाते हैं। 30 दिन तक का ये वर्जनिंग सपोर्ट करता है एंड ट्रैश भी यहाँ पर 30 दिन तक का ये सपोर्ट करता है। इन दोनों को एक्सटेंड किया जा सकता है एक एड ऑन के तौर पे थोड़ी एक्स्ट्रा फीस दे करके, उसके ऊपर भी हम लोग बाद में आएंगे। तो यहाँ पर आप लोगों को एक रिवाइंड फीचर मिलता है, ये रहा रिवाइंड फीचर। अब मैं चाहता हूँ कि मेरा जैसा एक फोल्डर था 20 दिन पहले वो वैसा हो जाए, तो जैसे 30 दिन पहले तक के मैं यहाँ पे कोई भी रिवाइंड फीचर्स के फ़ायदे उठा सकता हूँ। तो मान लेते हैं जैसा 2 अक्टूबर को मेरा फोल्डर था, वैसा हो जाए। तो यहाँ पे मैं रिवाइंड पे क्लिक कर दूंगा तो ये दो अक्टूबर को जैसे मेरी cloud storage थी वैसी की वैसी मुझे पूरी ला के दे देगा। मान लेते हैं पाँच अक्टूबर को मेरे cloud storage में वायरस आ गया या फिर मेरे सिस्टम में वायरस आ गया, सिस्टम से मेरे cloud storage पे चला गया। तो अब मुझे चाहिए कि जो मेरी दो अक्टूबर वाली फाइल्स है वो सब आ जाए। ये वाली फाइल का मुझे दो अक्टूबर वाला वर्जन चाहिए, तो ये दो अक्टूबर का रिवाइंड मेरे पास आ गया है। मैंने इसको यहाँ पे क्लिक किया, अब यहाँ पर मैं इसको रिस्टोर कर दूंगा तो जो मेरे पास दो अक्टूबर की फाइल रहेगी अब वो आ जाएगी इसके थ्रू। वैसे ये फीचर सिर्फ तीस दिन तक के लिए अवेलेबल रहता है, लेकिन अगर आपको पूरे साल भर तक का चाहिए, मुझे चाहिए कि मैं तीन महीने वाली फाइल को भी रिवाइंड कर पाऊँ, रिस्टोर कर पाऊँ, तो उसके लिए यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा एड ऑन परचेज करना पड़ेगा जिसकी प्राइस रहती है डॉलर थर्टी नाइन की। अब यहाँ पर अगर मैं इसके सिंक फीचर्स की बात करूँ तो काफ़ी अच्छे यहाँ पे सिंक फीचर्स दिए गए हैं। सिलेक्टिव सिंक का ऑप्शन है, सिंक आप लोग काफ़ी ईजिली और फास्ट यहाँ पर कर सकते हो। सिंकिंग में मुझे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिली है। तो अब अगर मैं यहाँ पे सिंकिंग का डेमो दूँ तो ये मैंने सिंक में यहाँ पे अपने दो फोल्डर्स लगा के रखे, एक कृपेश एक न्यू प्रोजेक्ट्स वाला है। न्यू प्रोजेक्ट्स में जो भी मैं प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाता हूँ वो सारे इस फोल्डर में रहते हैं। तो जैसे ही मैंने कुछ भी फोल्डर, कुछ भी प्रोजेक्ट बनाया अपने लैपटॉप के अंदर, वो प्रोजेक्ट मेरा ऑटोमेटिकली चले जाता है pCloud के ऊपर, तो वो ऑटोमेटिकली सिंक हो जाता है। यहाँ पे मैं जो भी चेंजेस करता हूँ वो मेरे प्रोजेक्ट में हो जाते हैं, वो क्लाउड पे भी हो जाते हैं। एंड अगर मैं यहाँ से कुछ डिलीट कर देता हूँ तो वो भी क्लाउड से ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाता है। इसे कहते हैं सिंक करना, इसे कहते हैं सिलेक्टिव सिंक करना, कि मैंने कुछ फोल्डर्स को ही यहाँ पे सिलेक्टिव सिंक करके रखा है। तो ये सिंक के फीचर्स मुझे काफ़ी अच्छे लगे हैं। एंड इसी टाइप के आप लोग सिंक अपने मोबाइल में भी कर सकते हैं कि कौन कौन से इमेजेस आपको लेनी है, कौन से इमेजेस फोल्डर आप लोगों को लेने हैं, कि आपने फोटो क्लिक करी एंड जैसे उसको नेटवर्क मिला, जैसे उसको वाईफाई मिला, वो फोटोज आपके ऑटोमेटिकली अपलोड हो जाएंगे cloud storage के ऊपर। अब अगर मैं इसके यूज़र इंटरफेस की बात करूं तो काफ़ी इजी इसका यूज़र इंटरफेस है, क्लीन है, ड्रैग एंड ड्रॉप अपलोड के यहाँ पर ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। आप लोग इसे ग्रिड व्यू में कर सकते हैं, लिस्ट व्यू में कर सकते हैं। वेब का जो इंटरफेस है वो इजी टू यूज़ है एंड सारे ऑप्शंस आपको वेब, वेब के इंटरफेस में देखने को मिल जाते हैं। मैक और विंडोज़ के इंटरफेस में भी आपको यहाँ पे सारी सेटिंग्स देखने को मिल जाती है। अगर मैं एंड्रॉयड, आईओएस और आईपैड के इंटरफेस की बात करूँ तो यहाँ पर भी आपको सारे फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं। डार्क मोड भी अवेलेबल है एंड पासकोड से आप लोग इसे प्रोटेक्ट भी कर सकते हो। तो वेब इंटरफेस के साथ साथ इनके मोबाइल एप्लीकेशंस भी मुझे काफ़ी complete and easy to use लगे हैं। अब यहाँ पर आपको एक वर्चुअल ड्राइव भी मिलती है। जैसे ही आप लोग pCloud अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर देते हैं तो ये वर्चुअल ड्राइव कोई भी स्पेस नहीं लेती है, ये सारी स्पेस आपकी ऑनलाइन है। तो ये मेरी pCloud यहाँ पर आ गई है, ये मेरी वर्चुअल ड्राइव है एंड यहाँ पे कोई भी स्पेस नहीं ली गई है मेरे सिस्टम में। तो यहाँ पर मैं कुछ भी कॉपी कर सकता हूँ, कुछ भी पेस्ट कर सकता हूँ इसमें, ये डायरेक्ट मेरे क्लाउड में ही सेव रहती है। अब अगर यहाँ से आप लोग कुछ डिलीट भी कर दोगे तो वो ऑटोमेटिकली आपके cloud storage से भी डिलीट हो जाएगा। सो ये pCloud drive का फीचर अच्छा है। ऐसा लगता है कि एक एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लग गई है आपके सिस्टम में जिसमें आप लोग जब चाहे अपलोड और डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन इसके लिए इंटरनेट होना ज़रूरी है। अगर इंटरनेट नहीं है तो ये वाली ड्राइव लोड नहीं होगी। डिवाइसेस की बात करूँ तो यहाँ पे हर डिवाइस का सपोर्ट है, लिनक्स पे भी इसके सॉफ्टवेयर हैं। कस्टमर सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पे लाइव चैट सपोर्ट नहीं है। यहाँ पे मुझे ईमेल करके अपने क्वेश्चंस को पूछना पड़ता है जिसका रिप्लाई आने में कभी कभार दो दिन भी लग जाते हैं।
तो फास्ट नहीं है, लेकिन जो इनका कस्टमर सपोर्ट है वो नॉलेजेबल है। फीचर्स की बात करूं तो यहाँ पर आपको बैकअप का फीचर मिल जाता है। बैकअप मीन्स आप लोग अपने सोशल मीडिया से बैकअप लेके रख सकते हो, फेसबुक से, इंस्टाग्राम से, गूगल ड्राइव से, ड्रॉप बॉक्स से, वन ड्राइव से, इन सब के बैकअप आप लोग ऑटोमेटिकली अपने pCloud में रख सकते हो। मान लो कभी आपका इंस्टाग्राम का अकाउंट डिलीट हो गया तो आपकी जो भी फोटोज आप लोग अपलोड करोगे वो आपके pCloud पे रहेगी। अभी फ़िलहाल यहाँ पे इंस्टाग्राम मेरा अवेलेबल नहीं है, काफ़ी टाइम से एक्चुअल में अवेलेबल नहीं है, लेकिन बाकी फीचर यहाँ पे वर्क करता है। फेसबुक पे, गूगल ड्राइव पे जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करे हैं उसका भी आप लोग यहाँ पे बैकअप लेके रख सकते हो, एक अच्छी चीज़ रहेगी। अब यहाँ पर फाइल शेयरिंग के भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। जैसे मान लेते हैं मेरे पास ये वाला फोल्डर है, मुझे इसे शेयर करना है, मैं यहाँ पे शेयर लिंक पे जाऊँगा एंड लिंक इज़ जनरेटेड. अब यहाँ पे मेरे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस आ गए, क्या मुझे अलाउ करना है कि नहीं करना है दूसरे लोगों को अपलोड करने के लिए, तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ नो बडी कैन अपलोड, जिन लोगों को मैं एक्सेस दूंगा सिर्फ वही अपलोड कर सकते हैं, या फिर pCloud, कोई भी pCloud यूज़र अपलोड कर सकता है। फिर पासवर्ड मैं डाल सकता हूँ यहाँ पे, क्या मुझे यहाँ पे पासवर्ड डालना है वो भी आप लोग यहाँ पे सेट कर सकते हो। एक्सपायरेशन डेट कब तक ये वाला लिंक रहेगा, मुझे सिर्फ अगले पाँच छः दिनों के लिए एक्सेस देना है इस फोल्डर का, तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करके एक्सपायरेशन डेट यहाँ पे सेट कर दूंगा, मान लेते हैं ट्वेंटी सेवेंथ की, सेव, ये यहाँ पे एक्सपायरेशन डेट हो गई। ब्रांडिंग भी है, इस पर हम लोग थोड़ी देर बाद बात करेंगे। एंड then यहाँ पे आपको लिंक स्टार्ट भी मिल जाते हैं कि कितने लोगों ने इस लिंक को खोला है, कितने लोगों ने डाउनलोड किया है, क्या इसमें यहाँ पे अपलोड डाउनलोड हुई है, पूरी स्टैटिस्टिक्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और जो भी फाइल्स आपने शेयर करी गई है उसको काफ़ी आसानी से यहाँ पे जाके देखा जा सकता है। शेयर पे गया मैं, लिंक्स पे गया तो यहाँ पे मुझे सारी चीज़ें आ गई कि कौन कौन सी फाइल्स को मैंने यहाँ पे शेयर करके रखा है। फिर यहाँ पर फेयर शेयर का भी फीचर आता है, मतलब जो भी यहाँ पे मैंने शेयर किया है, अब अगर यहाँ पे किसी को यहाँ पर अपलोड करता है तो ये जो अपलोड करेगा ये मेरे अकाउंट में जाएगा, ये जितना भी डेटा है वो सब मेरे अकाउंट में जाएगा, मेरी स्पेस को यूज़ किया जाएगा, ना कि उसकी स्पेस को यूज़ किया जाएगा। सो ये एक और इसका अच्छा फीचर है। फिर यहाँ पर फाइल रिक्वेस्ट का भी फीचर आता है। मान लो मुझे किसी से फाइल चाहिए लेकिन उसको pCloud पे रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, उसके पास अकाउंट नहीं है, उसको कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो यहाँ पर मैं एक फाइल रिक्वेस्ट वाला फोल्डर क्रिएट कर दूंगा। जैसे यहाँ पे मैंने डेमो शेयरिंग क्रिएट किया है, सो यहाँ पर मैं सिर्फ उसी वाला लिंक प्रोवाइड कर दूंगा एंड उस बंदे को सिर्फ यहाँ पर आ करके सिर्फ यहाँ पर अपलोड करनी है फाइल्स को, बिना कोई रजिस्टर रजिस्ट्रेशन करे, बिना कुछ अपनी ईमेल आईडी दिए, सिर्फ यहाँ पे अपना नाम देना है, अपलोड करना है, दैट्स इट. फिर आते हैं यहाँ पे ब्रांडिंग पेजेस। ब्रांडिंग पेजेस मतलब अगर मुझे किसी से कुछ फाइल्स मंगवानी है, कुछ फोल्डर्स वगैरह मैंने शेयर किया है, तो वहाँ पर मैं अपने लोगो सेट करता हूँ, अपना वहाँ पे टेक्स्ट वगैरह सेट कर सकता हूँ, अपनी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन वगैरह डाल सकता हूँ। जैसे कि एक फोल्डर है डेमो शेयरिंग करके, यहाँ पर मैंने अपने कस्टम ब्रांडिंग पेज बना के रखा है कि यहाँ पे मेरा लोगो आ जाए, नीचे मेरा नाम आ जाए और यहाँ पर फिर कुछ डिस्क्रिप्शन भी आ जाए। तो ये चीज़ इसे थोड़ा और प्रोफेशनल बना सकती है, तो आप लोग कस्टम ब्रांडिंग पेज का यूज़ कर सकते हो अपने क्लाइंट्स के साथ में, या फिर ऐसे ही शो ऑफ करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। फिर यहाँ पर एक पब्लिक फोल्डर का भी ऑप्शन दिया गया है, अगर आपको अपनी खुद की एच टी एम एल वेबसाइट बनानी है इनके यू आर एल पे, तो वो आप लोग यहाँ पे बना सकते हो। इस फोल्डर में जा करके आप लोग अपनी सारी एच टी एम एल वगैरह फाइल्स वगैरह अपलोड कर सकते हो एंड देन आपको एक यू आर एल मिल जाएगा और उस पर आपकी एच टी एम एल वाली वेबसाइट लोड हो सकती है। तो I don't think so कि इसको ज़्यादा यूज़ करेंगे, लेकिन ये वाला फीचर है। सो, जो भी Sharing Options दिए गए हैं pCloud पे वो काफ़ी अच्छे हैं। अब अगर यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंट्स की बात करूँ तो ये सारे टाइप के डॉक्यूमेंट्स आपके खोल देगा। एक्सेल हो गया, पीडीएफ हो गया, डॉक्यूमेंट डॉक्स हो गए, वर्ड डॉक्यूमेंट्स हो गया, सब इसे खोल देगा, लेकिन वो इसे एडिट नहीं कर सकता है। यहाँ पे एडिट करने के लिए कोई इनकी तरफ से ऐप्स नहीं आते हैं। मीडिया फाइल्स की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग ऑडियो और वीडियो दोनों अपलोड कर सकते हो, दोनों को स्ट्रीम कर सकते हो, दोनों में यहाँ पे इंटीग्रेटेड मीडिया प्लेयर्स आपको मिल जाते हैं। ऑडियो के लिए तो ये बहुत ही अच्छा है, यहाँ पर आपको इनका ऑडियो के लिए इंटीग्रेटेड मीडिया प्लेयर भी मिल जाता है। जैसे ये है, यहाँ पर ये इनका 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 खुद का इंटीग्रेटेड मीडिया प्लेयर है। आप लोग यहाँ पे सॉर्ट कर सकते हो, आर्टिस्ट से सॉर्ट कर सकते हो, एल्बम से सॉर्ट कर सकते हो, प्लेलिस्ट बना सकते हो। तो चलता फिरता इन्होंने यहाँ पे म्यूजिक प्लेयर भी आपको दे के रखा है। फोटोज़ के लिए भी अच्छा है, जब आप लोग इनके ऐप यूज़ करोगे तब आपको वहाँ पर फोटोज़ के भी एक अलग से ऑप्शंस दिखते हैं, जहाँ पे वो आपके सारे अपलोडेड फोटोज़ को एक जगह पे बता देता है। सो फोटोज़ के लिए भी ये काफ़ी अच्छा है, one of the best in fact after Google Drive. Security की बात करूँ तो A E S two fifty six bit का यहाँ पे आपको एनक्रिप्शन देखने को मिल जाता है। टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है, गूगल ऑथेंटिकेटर आपका यूज़ कर सकते हो, आप लोग अपना मोबाइल नंबर का यूज़ कर सकते हो, आपको एस एम एस आ सकते हैं। फिर यहाँ पर आता है pCloud Crypto का ऑप्शन। pCloud Crypto क्या है, बेसिकली ये इन लोगों का टर्म है जीरो नॉलेज इंक्रिप्शन बोलने का। pCloud Crypto के लिए आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है एंड आपकी सारी फाइल्स pCloud Crypto पे नहीं रहती है। जो मुझे इस फोल्डर में डालनी है, क्रिप्टो फोल्डर के अंदर जो डालनी है वही सिर्फ pCloud Crypto में जाती है। एंड रिसेंटली इन्होंने यहाँ पे चैलेंजेस भी किए थे, रिसेंटली नहीं थोड़ा टाइम हो गया ऐसे चैलेंजेस किए थे, अलग अलग हैकर्स को पूरा ओपन इन्विटेशन दिया था कि आप आओ हमारी टेक्नोलॉजी को तोड़ के बताओ। तो काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था, तीन हज़ार लोगों ने यहाँ पे लगभग पार्टिसिपेट किया था। छः महीने का टाइम था, अच्छी खासी यहाँ पे प्राइस भी, प्राइस मनी भी थी, लेकिन इसको कोई ब्रेक नहीं कर पाया। तो ये काफ़ी इन्होंने चैलेंजेस दिए थे। So pCloud Crypto is really safe. Privacy policy की बात करूँ तो pCloud स्विट्जरलैंड बेस्ड है, यूरोपियन सर्वर्स यहाँ पे यूज़ किए जा रहे हैं, तो प्राइवेसी के लिए कंपैरेटिवली ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। एंड इनकी प्राइवेसी पॉलिसी में मेंशन है कि आपके आईपी एड्रेस को कलेक्ट भी करते हैं एंड अगर गवर्नमेंट की तरफ से कोई नोटिस आता है कि ये वाला डेटा हमें चाहिए तो ये लोग उस डेटा को हैंड ओवर कर लेते हैं। तो ये चीज़ यूजुअली सभी cloud storage के साथ में कॉमन है, लेकिन अगर आपको ज़्यादा सिक्योरिटी चाहिए, ज़्यादा प्रोटेक्शन चाहिए तो आप लोग pCloud Crypto ले सकते हो। उसमें तो सवाल ही नहीं होता डेटा देने का, क्योंकि वो डेटा तो कोई क्रैक कर ही नहीं सकता है, उस डेटा को नहीं देखा जा सकता है। अब अगर मैं इसके प्राइसिंग की बात करूँ तो नीचे आप लोगों को लिंक्स मिल जाएंगे इन सारी प्राइसिंग के। अभी जो इसके प्लान्स चल रहे हैं यहाँ पे दो टाइप के प्लान्स है, एक एनुअल है, एक लाइफ टाइम है। एक फाइव हंड्रेड जी बी वाला है, एक टू टी बी वाला है। यहाँ पे ईयरली पेमेंट है अराउंड डॉलर हंड्रेड की एंड यहाँ पर एक लाइफ टाइम पेमेंट है कि आप लोग three fifty dollar life time दे दो एंड उसके बाद आपको ज़िंदगी भर दो टी बी के लिए यहाँ पे कोई पेमेंट नहीं करनी है। मेरे पास जो प्लान है वो है टू टी बी वाला डॉलर थ्री फिफ्टी का। मेरे हिसाब से एक काफ़ी अच्छा प्लान है। डॉलर थ्री फिफ्टी में ज़िंदगी भर आप लोग ऑलमोस्ट चार साल में ये वाली प्राइस रिकवर कर लोगे एंड चार साल के बाद आप लोग फ्री टू टी बी की cloud storage use कर सकते हो। और अगर आप लोग pCloud Crypto भी लोगे तो उसके लिए आपको थोड़ा एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा डॉलर वन ट्वेंटी फाइव का।
एंड आपको pCloud Crypto भी लाइफ टाइम के लिए मिल जाएगा। अगर आपको इतना बड़ा प्लान नहीं चाहिए और अभी सिर्फ आप लोग ट्राई करके देखना चाहते हो तो मेरे पास आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा प्लान है, काफ़ी अच्छा डिस्काउंट कूपन मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक पे जाओगे तो ये वाला कूपन आपको मिल जाएगा, वो है 90 डेज़ के लिए सिर्फ डॉलर फाइव में फाइव हंड्रेड जी बी। तो ये सारी चीज़ें आप लोग ट्राई करके देख सकते हो, आराम से पाँच सौ जी बी आपको 90 डेज़ के लिए मिल जाएगी सिर्फ डॉलर फाइव में। सो ये काफ़ी अच्छी डील है। अगर आपको लाइफ टाइम के लिए नहीं जाना है तो आप लोग पाँच डॉलर में 90 डेज़ के लिए five hundred G B cloud storage का फ़ायदा उठा सकते हैं। Now let's compile this up. अगर मैं इसके प्रोस की बात करूँ तो सबसे पहला इसका प्रो है इसकी प्राइस काफ़ी अच्छे प्राइस पॉइंट पे आती है, लाइफ टाइम ऑप्शन भी आपको मिल जाता है, इसकी स्पीड्स काफ़ी अच्छी देखने को मिली है, सिलेक्टिव सिंक का यहाँ पर ऑप्शन है, Sharing Options इसके काफ़ी अच्छे हैं, रिवाइंड फीचर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, ईजी इंटरफेस है सारे डिवाइसेस के लिए, सोशल मीडिया के आप लोग बैकअप ले सकते हो, गूगल ड्राइव का बैकअप ले सकते हो, जीरो नॉलेज एनक्रिप्शन दिया गया है यहाँ पर, एंड एनक्रिप्टेड मीडिया भी सपोर्टेड है, अनएनक्रिप्टेड फाइल्स भी सपोर्टेड है यहाँ पर, और बिल्ट इन मीडिया प्लेयर भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स की बात करूँ तो जो सबसे पहला कॉन है वो है इसके एड ऑन्स। आपको pCloud Crypto के लिए ज़्यादा देना पड़ेगा, अगर आपको एक्सटेंडेड फाइल हिस्ट्री देनी है तो उसके लिए ज़्यादा पे करना पड़ेगा। अगला कॉन है कि यहाँ पर आप लोग डॉक्यूमेंट्स को एडिट नहीं कर सकते हैं, आप लोग उनको देख सकते हैं लेकिन उसको एडिट करने के फिलहाल यहाँ पर फीचर्स नहीं है। सो, मेरे हिसाब से pCloud एक काफ़ी value for money ऑप्शन है Indian users के लिए। यूरोपियन सर्वर्स मिल जाते हैं आपको, अच्छी स्पीड भी मिल जाती है, अच्छी परफॉर्मेंस भी मिल जाती है, सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं, सिक्योरिटी भी इसकी अच्छी है एंड लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन के भी यहाँ पे आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। मेरे खुद के पास यहाँ पर टू टी बी का pCloud का लाइफ टाइम वाला ऑप्शन है। So I I will highly recommend this कि अगर आप लोग कोई एक ऑलराउंड cloud storage ऑप्शन ढूंढ रहे हो तो pCloud एक काफ़ी अच्छा cloud storage ऑप्शन होने वाला है। So that would be all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा एंड मुझे सपोर्ट करने के लिए आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.